हाई फ्रेंड्स मैं आज बताऊंगी बनाना फिल से कैसे आप डाक सरकल पफी आईस से चुटकारा पा सकते हैं और अपने दातों को सफेद कर सकते हैं बनाना फिल को दो छोटे छोटे टुकरे में काट लीजिए और उन्हें अपने आखों के डाक सरकल के उपर बेस कीजिए बेस्ट होगा इसे आखों के उपर रखके आप 10 मिनिट के लिए लेट जाए तो केले के चिलके में बहुत सारे मिन्रल्स और वाइटमिन्स होते हैं जो डाक सरकल्स को रिमूब करने में बहुत ही बेनिफिशियल हैं फिर से बनाना पिल के एक छोटा टुकरा काट लीजिए और उसे अपने दातों में 2 मिनिट के लिए रब कीजिए और दो मिनिट रफ करने के बाद अपने दादों को ब्रश कर लीजिए इससे दाद सफेद होते हैं बनाना पिल के अंदर के हिस्से को छूरी से रफ करके एक बोल में निकाल लीजिए अपने फिंगर से इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मैश कर लीजिए इस पेस्ट को पंदरा मिनिट के लिए रफरी चिटर में रख दीजिए और ठंडा कर लीजिए ठंडे पेस्ट को अपने अंडर आई एरिया में लगा लीजिए जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि ये बनाना पिल में मिनरल्स और वाइटमिन्स भरपूर मात्रा में होते है जो आपके आँखों के पास के स्किन को हील करता है और ब्लर सर्कूलेशन भी अच्छा करता है हर रोज इस पेस्ट को अपने आँखों में कम से कम 15 मिनिट के लिए लगा के रखे और फिर नॉर्मल पानी से वाश कर ले इससे आप पफी आईज और डग सगल से जल्दी चुटकारा पास सकते हैं ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है या फिर इस वीडियो रिलेटिट कोई भी सवाल वो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखे मैं उसका अंसर ज़रू करूँ अभी के लिए बाई फ्रेंड्स